आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। ये खूबसूरत जगह है देवों की नगरी बद्रीनाथ। हम सबको पता है भाई, पता है कि नहीं? आजकल तो पिलग्रिमेज से ज्यादा ये टूरिस्ट स्पॉट हो गया है। चमोली डिस्ट्रिक्ट में ये शहर पड़ता है। चार धाम है ना, रामेश्वरम, पुरी, द्वारका, Badrinath, पिलग्रिमेज सर्किट जिसको बोलते हैं, और छोटा चार धाम भी है ये, बहुत ही इंपॉर्टेंट, गंग, गंगोत्री, यमुनोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ। तो इसके बिना तो यात्रा पूरी ही नहीं होनी है। अगर हम बात करते हैं, बहुत ही खूबसूरत मंदिर जो है हिमालय के एकदम बीचों बीच बद्रीनाथ आता है। आदि शंकराचार्य ने यहां पे लॉर्ड बद्रीनाथ अलकनंदा रिवर, अलकनंदा नदी के बगल में इस शहर को बसाया था। ठीक है ना, बहुत ही खूबसूरत ज्योतिर्लिंग भी है यहां पे। लेकिन अभी हालात बहुत ज्यादा खराब है। जोशीमठ के अपने हालात देखें क्या हुआ। जोशीमठ जो ये बहुत खूबसूरत है, देख सकते हैं आप। जोशीमठ जो है वो खत्म हो गया एक तरीके से, पूरा शहर धस रहा है। 1947 से, 1947 से ये बातें बोली गई थी कि भैया कुछ करो जोशीमठ के लिए, वरना बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। सबने अनसुना किया और आज धस गया वो। भारत के बहुत सारे हिल स्टेशन के साथ यही हो रहा है, जो इतने सारे प्रोजेक्ट्स एक के बाद एक बनाए जा रहे हैं। और अरब Badrinath highway पे भी यही हो रहा है। जैसे ही बद्रीनाथ सरकार ने, उत्तराखंड सरकार ने चार छोट, ये चार धाम यात्रा प्रोजेक्ट, <clears throat> चार धाम यात्रा सॉरी, सैटरडे को अनाउंस की, 10 से ज्यादा क्रैक्स, बड़े बड़े क्रैक्स Badrinath highway जो कि जोशीमठ के थोड़ा सा आगे ही आता है, वहां पे हमको देखने को मिले। लेकिन एक और चीज, आपकी जिंदगी में आपको क्रैक्स नहीं आएंगे, क्योंकि दोस्तों मैंने बड़ी मेहनत करके ये एडिक्शन मैनेजमेंट का कोर्स निकाला है, मात्र तीन सौ रुपए का, 300 का कोर्स है। रिकवरी कूपन कोड आपको यूज करना है। 1 मार्च से सेशंस होंगे और ये जो सेशंस है फर्स्ट ऑफ मार्च से, ये 8 से 10 घंटे से रहेंगे। आपकी जिंदगी बदल जाएगी। सेक्सुअल एडिक्शन, पोर्नोग्राफिक एडिक्शन, सारे के सारे एडिक्शंस पे बात करेंगे दोस्तों। देर मत करो, फटाक से कोर्स को अवेल करो। और आपकी वैलिडिटी 1 मार्च से ही शुरू होगी। ये है चार धाम प्रोजेक्ट। तो 10 से ज्यादा क्रैक सबको देखने को मिले और हाईवे जो है वही बद्रीनाथ को कनेक्ट करता है। सबसे भारत में सबसे ज्यादा लोग बद्रीनाथ ही आते हैं, आपको पता है। और ये जो जोशीमठ और मारवाड़ी के बीच का 10 किलोमीटर का स्ट्रेच है, वहां पे बड़े-बड़े क्रैक्स हमको देखने को मिले। संजय उनियाल जो कि ऑफिस बेयरर हैं जोशीमठ बचाओ संघर्ष समिति के, उन्होंने बोला कि 10 जगह पे हमको नए क्रैक्स देखने को मिले और काफ़ी ज़्यादा बड़े हैं। अब स्टेट गवर्नमेंट जो क्लेम्स करती है उससे उलट पुराने क्रैक्स, ओल्ड क्रैक्स, वो भी बड़े होते जा रहे हैं और फ्रेश क्रैक्स भी आते जा रहे हैं। तो ये कोई अच्छी बात तो है नहीं। अब हम सबको पता है कि जैसे इस तरीके के जो प्रोजेक्ट्स होते हैं, कंप्लाइंसेस अगर सरकार अपने पे आ जाए तो कितनी आसानी से मिल जाती है। काफ़ी जो Environment के लिए या जो चीज़ें बताई जाती है कि इनको फॉलो करो, वो नहीं हो पाता है। Cracks are very much prominent और आप देख सकते हैं चार धाम यात्रा मार्ग प्रोजेक्ट, अभी हम इस पर बात करेंगे। लेकिन जो एसबीआई ब्रांच है रेलवे गेस्ट हाउस के पास, वहाँ पे और ज़्यादा हो जाता है, जेपी कॉलोनी से जैसे ही आप आगे बढ़ेंगे, है ना। और एक छोटा सा पार्ट ऑफ द हाईवे वो सबसाइड हो गया है, ये और डेंजरस है। सब्सिडेंस भी शुरू हो चुका है। अब पिछली बार जो क्रैक्स थे वो बीआरओ ने उसको सीमेंट डाल के भर दिया था, लेकिन वो फिर से वापस आ गए। सीनियर, सीनियर जियोलॉजिस्ट ने बोला है कि इनको इन्वेस्टिगेट करना चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। और ये बताया जा रहा है कि टीम इसको एग्जामिन कर रही है, टेंशन लेने की बात नहीं है। अतुल सती जो कि जेबीएसएस के कन्वेनर हैं, उन्होंने बोला कि ये बहुत बड़ी, बहुत खतरनाक है ये, क्योंकि ये हाईवे है, अगर ये धसा ना तो सारे के सारे लोग, पता चला खूब सारी गाड़ियां चल रही है, धसा तो सब नीचे जाएंगे। ऑलरेडी Badrinath highway धसता जा रहा है। हमको नहीं पता कि जब थाउजेंड्स ऑफ व्हीकल्स आएंगे, रोड पे आएंगे, जब पीक टाइम होगा चारधाम यात्रा का, तो क्या होगा। पोर्टल्स बद्रीनाथ का 27 अप्रैल को खुलेगा और केदारनाथ का 25 अप्रैल को खुलेगा, ये सरकार ने अनाउंस किया है। और पिछले साल सेवन, सेवनटीन पॉइंट सिक्स लाख पिलग्रिमेज जो है, पिलग्रिम जो है वो आए थे बद्रीनाथ। <clears throat> 2019 में 12 लाख थे, तो पिछले बार रिकॉर्ड यात्री आए थे, इस बार भी यही होने वाला है। देखेंगे दोस्तों आगे क्या होगा। फिलहाल आपके साथ आगे बहुत अच्छा होने वाला है, क्योंकि एडिक्शन मैनेजमेंट का कोर्स आपकी जिंदगी बदल देगा। तो आप इसको जरूर अवेल करें, हमारे ऐप को डाउनलोड करें। Thank you so much.